आज है गरतंत्र दिवस तो आप सभी को गरतंत्र दिवस की बहुत बहुत बताईया हैपी रिपब्लिक डे टू आल तो अभी हम लोग चेकाउट कर रहे हैं और ये मौर्निंग का टाइम है तो आज रिपब्लिक डे के मौके पे बच्चों लोको एक्स्टा एक्टिविटीज कराई जाती है हमारे रिसॉर्स में तो यहां पर आदित्या थोड़ा बहुत एक्टिविटीज कर रहा है और उसके बाद हम लोग चेकाउट करेंगे इस होटल से और फिर हम लोग ऊटी छो हम लोगों ने वापीस से एक और होटल में चेक इन किया है और वो ऊटी में है तो पहले वाले होटल में हम लोग थे वह उटी फन हिल था और यह जो होटल है यह है यह है उटी एक हिल लब यह से थोड़ी दूरी पर 3-4 किलोमेटर की दूरी पर है यह रिसॉर्ट है और इसकी भी इस रिसॉर्ट की जो एम्ब्यांस ना वह भी बहुत अच्छी है बहुत सुन्दर है बहुत मतलब इतना अच्छा लग रहा है यहां आकर कि मतलब हम लोग एक ही जगह में दो जगह को experience कर रहे हैं एक ही place पे आकर हम लोगों ने दो जगह को experience किया है कर दो कि कि अधार दो कर दो कि अधार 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 फ्रींच कि अर्ली मॉर्णिं हम लोग फर्ण निल से निकल के एक खिल में आ चुके थे तो हम लोगों ने भी रूम में चेक इन नहीं किया और हम लोगों ने अपना समान वहीं ड्रॉप किया और हम लोगों निकल गए साइट सिंग करने के लिए तो फर्स्ट हम लोग जा रहे हैं एक वैली देखने के लिए इसे कहते है वैल वैली एसे लार्जेस्ट वैली तो दोस्तों इस पौइन्ट को बोलते है वैली फॉइंट और यहां तेलिसकोप दिखायाता है वैली का द्रिश्यू आहां पर लाइल लिए और जाइन रिए हाँ यहां आप आराम से यहां पर डेड़ से दो गंटे आप स्पेंड कर सकते हो बहुत अच्छा द्रिशह है यहां पर सब बिजी है इन एस बिगेस्ट पैली में फोटो किचेने के लिए तो देखे गाज यहां कितना फोटो सूट हो रहा है और खाली आखों से देखने में जितना अच्छा लग रहा है यह पता नहीं कैमरा में इतना कैप्चर हो रहा है कि नि बट ऐसे देखने में मन नहीं भरा लग रहा है यहीं पर खड़े रहो और बिद्दम नहारते रहो वैली के अल्टिमेट व्यूस के साथ साथ में हम लोग अब इन्जॉइ कर रहे थे यह कैरी यहां की बहुत पेमास है और बहुत तेसी लगती है और फ्रेंड्स यह जो वैली है जो अभी हम दो उपर से देख रहे थे हैं टेलिसकॉप से उस वैली में एक बहुत अच्छा कॉटेजेस भी है हट्स कॉटेजेस यह रहा है वो हट् आपर का व्यू एकडम खने जंगल अच्छा कॉटेजेस अच्छी बात मतलब यह सबसे अच्छी बात मुचे यह लग रहे है कि मतलब यहां गरीन देख एकडम कमी नहीं है पेड़ बेड़ एकडम नहीं काटे जाते है और अंत्रा और अधिते एस बिगेस्ट वैली के साम सब्सक्राइब इस मतलब यह खा रही है तो मतलब यह लाई के साम अद्ट विछम वाटरिए अग्यार यहां कॉप्षा इस अच्छी बिए रहा है कि अंच्छी बात माली यहां रहां कि निक हमम हम गाया बढा रहे हैं ने ला का मैंगात्य मैं तुलूम नाली इस लेंसने आफ इंजी कर दो दे प्रियोंग जो है था ऐसा था result video वकल आफिפ रवागी तो की युद रहना है अरओन समय, किट्णन सब्सक्राइट, शूटिंग będzie सिर्ण में। यह नहीं किरिए किलाया थिणल क्या है जह जा अ.. व्यूरत ने इस नियुएरल मिने हैं... यह रहें, इस टाइगर एकल एकल है यह खालती है मेरे दिल में एगल सोय है यह संग यह सुठी हुआ हुआ है यह रस्ता में शुटिंग हुआ था या इधर डल्फिन स्वाज जाने तब कर अच्छा संजाइदत साजन मुवी अच्छा उटी में मुवी इसका बहुत सुटिंग होता नहीं? हाँ जी, आभी होता के नहीं मनुट काने तर होता हुआ एक इसका पर यहां है नहीं मुझा सब आपने देख कर गभी हैं आपने देखा है अगर क्या हो चीटा देखा चीटा और बैसंस है जाई अब नहीं देख रहा है बहुत जादा में वीज जंगल है यह घना जंगल है जैसे जीम कोर्वेट, मेरे को छोड़ दोगी तो I will be the happiest woman of this अब मेन हो जाओगी ना, चीता आग के बगाएगा बगाएगा नहीं, खा जाएगा और 30 दित तक उसका पेट बढ़ा गएगा तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये बहुत कॉमन होता पहाडों में ऐसे जाम लग जाना, तो अभी हमारा एक घंडे के आसपास वेस्ट हो गया पूरा, मतलब हम लोग वॉकिंग कर रहे थे थोड़ी देर का रहें बैटे थे थोड़ी देर वॉकिंग कर रहे थे बट डेस्टि जो है ये खाली हुआ फिर हम लोग आगे बढ़ें के अब फिरेंट्स ये मेरे पीसे आप देक का टेकर है और ये बहुत बड़े अरिया है ये पूरा वैली में मतलब ये टी गारदे हैं ये उपर का टी गारदेन चाने दो बहुत सुंदर ए रिया है दूस्ते इतने सुंदर है ने हाँ यह पतली लेप्स 5500 भी लिखा हो है क्या? तो दोस्तों यह सुन्दर सुन्दर वादिया थी चारो और यहां से जाने का मनी नहीं कर रहा था लेकिन फिर हमें आगे भी जाना थी तो हां पर नावर हम लोगों ने थे यहां बहुत मौज मस्ती की और फिर बढ़ चले आगे की डेस्टिनिसंग की और मैकरो ऊस्टमा बरती कर थो को यह स्काहिम । नीलिकिर कात्यी बॉट का राह schol चोड नॉटा है ओ ड्राटराorous नाटे मुजन शर राम एस उस्टा आग्या आगे देट्टीर पॉंहिए नोगोर डिriers स्टीरky आ सकतीखा प्रॉंहिचे का दिशिखिखा रॉंहु के दनना कर और नेत्ड दिखे नौ अजित ते रॉंहिच के और होटर मीर्णी को प्रेंट सि lॉंहिचीर, मौनंगोर्ड होड़ी दनननी अगियोदा 2 लोहनु धर पाइट दो और के लेब ब्युल्पे पर चॉपधि करके दुकार से च्राइब करिया है अब आने आस्ताभे टी एस्टेट्ट देखे न असको चाइपति पुरा मेलेगा तो कांपनी आउटलेट चाई जरह टेस्क है दिके पसंदागे तो चाई पति को चेतो ट्राइक सकते हैं तो चाई लिए के साथ ड्रीयोन के बाने के बाद शेल के सकते हैं अल्मू, च्राफ्च, च्क्ती न्हाल मैं अल्मू, जल्म, क्योज़, ताफ्टाफ्टान, क्योज़, झाल्म , यह क्योजीं रुष्य मेंस्मेल है कि निट्ट गूर्ढ गीक्रमे रियुक्त गीक्रमे तुर्श गीज़ वुक्त पुल्ट ईन मिड़ निकल का अम्लोग नया प्लान डालतें तो त्यन तो प्रसफ दायग जाद भी दायगा रगलर में भी देतें एक प्लान से फ्रूट आने के लिए तो त्री मुन्स लाएगा, त्री मुन्स का बाद ट्वेंटी मेना तक रेगले देता हम लोग अच्छा से मेंट्या करेंगा तो यह फिलन फ्ला आर्गानिकर नहीं है, अम लोग यह की फेटलेजर आते वह आर्गानिकर प्रेजर है, अब वह फेटलेजर है, वाई निदना पुरान उतना चाहरा है, तो फ्रेंड्स हम लोग आये है, डॉल्फिन स्नोस व्यूपाइंट में, हम लोग यह खड़े है न, इसी को डॉल्फिन स्नोस बोलते है, और यह रहा, इस मांटन के ओपर न, यह बांडरी है, इसी को डॉल्फिन स्नोस कहते है, एकदम नुकिला सा पॉइंट है पाहड का, इसे बोलते है मांटन स्नोस, और यह रहा, डॉल्फिन स्नोस, और यह एकदम नुकिला पॉइंट है पाहड के सब से उपर, और यह एकदम घनी पहाड़ी है, जो घना जंगल है, यह जो रॉक्स देख रहा है न, यहां से पहाडों का पूरा बहुत अच्छा सा वियूज है प्लस यहां पर सामने फाउंटेंज भी है तो बहुत सुन्दर वियूपॉइंट है यह एक्च्छल में और यह जो रॉक है ना इसका जो सेप है वो लैम्ब के जैसे इसलिए से लैम्ब रॉक बोलते है यहां से वियू जो है बहुत संदर है उटी का एंड इस वियू इस जस्ट अमेजिंग वियू है यहां से लैम्ब रॉक से और लैम्ब रॉक आने के लिए फ्रेंट्स आपको एक किलोमेटर का ट्रैक करना पड़ता है और अब हम लोग जा रहे हैं नीचे की ओर तो फ्रेंट्स यह है प्यूर फॉरेस्ट एकदम डेंस एरिया है और यहां पर है लैंब रॉक जो अभी जस्थ हम लोग ने विजिट किया और देखिए यह फॉरेस्ट देखिए यहां पर से चीता बाइसन एलिफेंट सब है जहां हम लोग वाक कर रहा है ऐसे ही रोड बने वे यहां पर जंगल की बीचों बीच और यह जो यहां पर पहाड ना पूरा रॉक मॉंटेंस है तो फ्रेंड्स अभी जस्थ हम लोग ने रूम में चेक इन किया है तो दोस्तों यह है हमारा आज का रूम यह किचन एरिया है और यह डाइनिंग एरिया विंडो बहुत अच्छा है एकदम कोलोनियल स्टाइल में और यहां पर है एक बेड्रूम और यह बड़ा सारा वाट्रॉब है तो फ्रेंड्स यह हमारा आज का रूम 26 जैन है आज और हम लोग ने रूम चेंज किया है उटी एक खिल में आए है रूम में एक टीवी है और फ्रूम का अर्खिटेक्चर बहुत सुंदर है रूम बहुत अच्छे से सजाए हुए है बेडिंग बहुत सुंदर साफ है और यह बेड काफी बड़ा भी है और यहां पर एक छोटे सा हीटर भी है और यह है टॉयलेट एक दम क्लीन एक बड़ा सारा मीरर है यह और जब तक मैं वीडियो बना रहे है जब तक यह ट्रे पुरा साफ हो गया लोग पाहिए लोग पाहिए लोग देम यह लाइट मोब अच्छा लगा पता है यह सिंपल और सूबर लाइट है बहुत सुंदर कदर है तो फ्रेंड्स सामके आड़ बच चुके थे अब हम लोग जा रहे डिनर करने के लिए तो चलिए आप ही हमारे साथ इंजॉय कीजिए बहुत अच्छा महौल बना हुआ है आज इस ओपने अरे अटामना थीक थीक है अच्छो बच चन्दे सुनाइवा करी तो किसे अप्रेफ जाल id evolved अक्षेस लेट ए्टन्स यophone फस्चेस हे रवा कि अजह ऑ nerd मच बड़ाओ बड़ाओ मॉठाओ सुछ़ मॉठाओ दिए मॉठार ग्सान मॉठाओ बड़ाओ जयर दॉट उपड़ाओ कि अबड़ कि अबसे लिठी अबसे लीकिर को चिए एफिए वजज़ को चड़दा में अबसे लेगार कि अबसे हो लिए हो जबसे हों आबसे हो अबसे लोगषना। झाल झाल तो फ्रेंड्स अभी हम लोग डिनेर करते हैं उसके बाद फिर बिलते हैं आजिटीय चेकिंग परियानी अधिया ने लाइक अधिया ने लाइक अधिया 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 टो फ्रेंड्स दिनर करने के बाद हम सब आ गए थे हैंटे वह इंञा लोबी अरिया में पर अधिया अधिया बच्चे बडे सबी इंज़ॉय कर रहे हैं गेम्स रूम में भी बच्चे गेम्स केल रहे थे और बाहर में हम सब इंज़ॉय कर रहे थे इतने थके हुए हैं महुआ बहुत अच्छा लग रहा था और चुक्कि लाइटिंग इतनी अच्छी थी न तो यह जो वैली का व्यू अच्छा आ रहा था और यह पूरा इस ट्रलिंग में भीना लाइटिंग बहुत अच्छी की जाती है तो सब मिला जुला कर बहुत अच्छा टाइम हम लोगों ने स्पेंट किया और हम लोग थोड़ी देर तक दूपते रहें देखें यहाँ बच्चे इंजॉई कर रहे हैं और चुकि यहाँ गेम स्रूम होने के कारणना बच्चे लोग बोर्ड नहीं होते हैं और हुआ की बच्चे लोग बच्चे लीचे लिएपान लुम है जाता है सजी है बच्चे लीचे लोगाइम इतना सुन्दर बनाया है यह जिसमेरे हैल सब हैंड मेड़ी यह परता है और फ्रेंड्स हम लोग घुमते हैं लॉन की तरफ भी चले गए और राम में लॉन बहुत सुन्दर लगा था सुपह तो इसकी ब्यूटी अलग है लेकिन साम की ब्यूटी भी बहुत अलग है तो फ्रेंड्स देखिए कितना सुन्दर यह लॉन है और साम की टाइम में इतना सुन्दर लग रहे है ना चारो तरफ ग्री और यहां पर यह पूरा ग्रास लैंड है कि इनर आज़ा यहां भी लिफ्ट है लेकिन जाने का देखो उसाई लिफ्ट है तो फ्रेंड्स इसके साथ ही मैं विडियो के एंड पर आती हूं आपको विडियो कैसा लगा कुछ भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक दियना और विडियो को सब्सक्राइब करना अगर आप नए हो तो प् सब वापीस से आप सबों को करतंत्र दिवस की बहुत बहुत बढ़ाई कर दो पर आप सबस्क्राइब कर दो तो एक दो प्रणा अगर आप विडियो को जाए हो तो प्रणा आप से अपको जाए हो तो आप टो एक दो आप